सभी प्रकार के कपड़ों की कटिंग और स्टिचिंग सीखने के लिए हमारे YouTube channel T S tailor point को subscribe करें दोस्तों, और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। नमस्कार दोस्तों, tstailorpoint में आपका स्वागत है। आज हम आप लोगों को 17 इंच लंबाई वाले सादा बेल्ट ब्लाउज का कटिंग करके डायरेक्ट कपड़े पर बताएंगे। चलिए दोस्तों, आज का मेजरमेंट देख लेते हैं। आज का हमारा मेजरमेंट है दोस्तों, लंबाई है 17 इंच, चेस्ट है 42 इंच, शोल्डर है 12 इंच, कमर है 38 इंच और हमारा आस्तीन है 8 इंच, मोहरी है 6 इंच, आर्म होल है 8 इंच, सामने गला है पौने सात इंच और पीछे गला है साढ़े दस इंच। इसी मेजरमेंट के हिसाब से आज हम ब्लाउज की कटिंग करेंगे दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों कपड़े को ऐसे डबल करके फोल्ड कर लेना है। उसके बाद दोस्तों हमारा जितना चेस्ट है और उसको 4 से डिवाइड करेंगे। उसके बाद पौने दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के साथ हम यहाँ कपड़े को उतना ही फोल्ड करेंगे। तो हमारा चेस्ट है दोस्तों 42 इंच, तो 42 को 4 से डिवाइड करेंगे तो हमारा आएगा साढ़े दस और उसमें पौने दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे तो हमारा आएगा सवा बारह। तो हम उतना ही फोल्ड करेंगे जितना हमको ज़रूरत है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले सवा बारह यहाँ पर मार्क लगा लेंगे, सवा बारह पे, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी मार्क लगा लेंगे सवा बारह पे दोस्तों। और उसके बाद कपड़े को ऐसे पकड़ के जहाँ पर हम लोग मार्क लगाए हैं वहाँ पर ऐसे, ये देखिए दोस्तों, बराबर से ऐसे उतना ही फोल्ड कर लेना है। देखिए दोस्तों, हमने बराबर से उतना ही फोल्ड किया है। सबसे पहले दोस्तों कपड़े को सीधा कर लेना है यहाँ पर। सबसे पहले दोस्तों इसको सीधा कर लेना है। अब आ जाते हैं दोस्तों हमारा लंबाई। लंबाई है हमारा 17 इंच, तो उसमें डेढ़ इंच प्लस करेंगे तो हमारा आएगा साढ़े अट्ठारह। साढ़े अट्ठारह पे मार्क लगा लेना है। यहाँ पर भी साढ़े अट्ठारह पे मार्क लगा लेना है दोस्तों और इसको सीधा कर लेना है। उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों शोल्डर। हमारा शोल्डर है 12 इंच, तो हम यहाँ पर 12 का हाफ करेंगे तो हमारा आएगा 6 इंच। तो यहाँ पर 6 इंच पे मार्क लगाएंगे और यहाँ पर भी एक 6 इंच पे मार्क लगा लेंगे और नीचे की तरफ साढ़े पाँच इंच पे एक मार्क लगाएंगे। अब इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों, इसको भी आगे बढ़ा लेंगे।
यहाँ पर एक इंच मार्क लगा लेंगे और इसको राउंड कर लेंगे और इसको राउंड कर लेंगे दोस्तों। अब आ जाते हैं चेस्ट दोस्तों, हमारा चेस्ट है बयालीस इंच, तो बयालीस को फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारा आएगा साढ़े दस, साढ़े दस इंच पे मार्क लगा लेंगे और पौने दो इंच हम यहाँ पर एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे। देखिए दोस्तों पौने दो इंच, यहाँ पर भी वैसे ही करेंगे दोस्तों, साढ़े दस इंच प्लस पौने दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन। अब इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों, इसको भी सीधा कर लेंगे। अब आ जाते हैं गला। गला यहाँ पर हम ढाई इंच लेंगे दोस्तों, क्योंकि हमारा शोल्डर बड़ा है, ढाई इंच। अब उसके बाद आ जाते हैं हमारा सामने गला की गहराई। हमारा सामने गला है पौने सात इंच, तो यहाँ पर पौने सात इंच पे जहाँ पर आएगा वहाँ पर एक मार्क लगा लेना है। ये देखिए दोस्तों हमने लगा लिया है। इसको सीधा कर लेना है दोस्तों, आगे बढ़ा लेना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा गला है ढाई इंच, तो हम यहाँ पर ढाई इंच ही लेंगे दोस्तों, क्योंकि पौने तीन ज़्यादा हो जाएगा। देखिए ढाई इंच इंच ही रखेंगे। अब इसको सीधा कर लेना हमने सीधा कर लिया। अब इसको राउंड कर लेना है दोस्तों। अब आ जाते हैं दोस्तों बेल्ट। बेल्ट हम यहाँ पर ढाई इंच रखेंगे दोस्तों, क्योंकि हमारा ब्लाउज का लंबाई सत्रह इंच है, तो हम यहाँ पर बेल्ट को ढाई इंच रखेंगे। अब ढाई इंच में दोस्तों यहाँ पर पौन इंच एड करेंगे हम लोग, तो पौन इंच एड करेंगे तो हमारा हो जाएगा सवा तीन इंच। तो सवा तीन इंच पे यहाँ पर मार्क लगा लेंगे। यहाँ पर भी सवा तीन इंच पे मार्क लगाएंगे दोस्तों, यहाँ पर भी सवा तीन इंच पे मार्क लगा लेंगे और इसको सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों पौन इंच ऊपर की तरफ डाउन करेंगे, ये देखिए, और यहाँ से साढ़े तीन इंच पे एक मार्क लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों यहाँ से यहाँ साढ़े तीन इंच और यहाँ से यहाँ सवा इंच पे एक और मार्क लगाएंगे और उसका सेंटर ले लेंगे। अब यहाँ से ऊपर की तरफ डाट के लिए पौने तीन इंच पे एक मार्क लगाएंगे और उसको ऐसे करके सीधा कर लेंगे दोस्तों। ये हमारा डाट के लिए है। ये देखिए दोस्तों, और इसको यहाँ से सीधा कर लेना है दोस्तों। यहाँ से हम दो इंच पे एक और मार्क लगाएंगे और इधर भी दो इंच पे और एक मार्क लगाएंगे और इसको यहाँ से अब इसको सीधा कर लेना है दोस्तों। ये देखिए यहाँ से और इसको यहाँ से। अब यहाँ से दोस्तों दो इंच पे फिर मार्क लगाना है ऊपर की तरफ और यहाँ से सीधा कर लेना है। अब ये ड्राइंग कंप्लीट हो गया दोस्तों सामने पल्ला का। अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों गले की तरफ दो पॉइंट हमको डाउन करना है पहले की तरह। देखिए दोस्तों दो पॉइंट यहाँ पर गले की तरफ डाउन करना है। यहाँ पर दोस्तों कट लगा लेना है, यहाँ पर भी एक कट लगा लेना है। ये देखिए दोस्तों हमारा सामने का पल्ला कटिंग हो गया, ये हमारा बेल्ट हो गया। अब दोस्तों हम पीछे की पल्ला कटिंग करेंगे। सबसे पहले इसको सीधा कर लेना है दोस्तों। हमारा लंबाई है सत्रह इंच, तो हम पीछे पल्ला को पौन इंच प्लस करके यहाँ पर मार्क लगाएंगे। तो सत्रह में पौन इंच प्लस करेंगे तो यहाँ पर आएगा पौने अट्ठारह इंच, यहाँ पर मार्क लगा लेंगे। यहाँ पर भी पौने अट्ठारह पे एक मार्क लगाएंगे और इसको सीधा कर लेना है दोस्तों।
यहाँ पर हमने नीचे की तरफ साढ़े पाँच इंच मार्क लगाया था, यहाँ पर भी लगा लेते हैं और इसको भी सीधा कर लेंगे। अब देखिए दोस्तों हमारा चेस्ट, हमारा चेस्ट था बयालीस इंच, तो उसको फोर से डिवाइड किए थे तो साढ़े दस इंच, और हमने सामने पल्ला को पौने दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था, तो हम यहाँ पर हाफ इंच कम करके एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे। तो हाफ इंच कम करेंगे पौने दो इंच में, तो यहाँ पर आएगा सवा इंच। यहाँ पर भी ऐसे करेंगे दोस्तों, साढ़े दस प्लस सवा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन, क्योंकि दोस्तों हमारा पीछे पल्ला को सादा वाले बेल्ट ब्लाउज में हाफ इंच कम करना रहता है। इसको भी सीधा कर लेंगे दोस्तों। अब आ जाते हैं दोस्तों हमारा पीछे की गला। हमारा पीछे का गला है साढ़े दस इंच, तो हम यहाँ नीचे से ऊपर की तरफ हाफ इंच, साढ़े दस इंच में हाफ इंच प्लस करके यहाँ पर मार्क लगाएंगे। हाफ इंच प्लस करेंगे तो ग्यारह इंच यहाँ पर मार्क लगा लेंगे और इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों। अब आ जाते हैं दोस्तों हमारा शोल्डर। शोल्डर हमने लिया था छः इंच, यहाँ पर छः इंच पे मार्क लगाएंगे और गला को लिया था हमने ढाई इंच। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों हमने गले को लिया है ढाई इंच, तो ये हमारा पीछे पल्ला है, तो हम यहाँ पर तीन इंच ले सकते हैं। यहाँ पे तीन इंच पे मार्क लगाएंगे और इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों। अब आ जाते हैं दोस्तों हमारे सामने पल्ला को यहाँ पे ऐसे रखेंगे हमेशा की तरह, अच्छे से इसको सेट कर लेंगे दोस्तों। ये देखिए हमने अच्छे से सेट कर लिया है। अब यहाँ पर दोस्तों हम आधा इंच इसको, हमने सामने पल्ला को एक इंच यहाँ से बढ़ाया हुआ था, मार्क लगाया था, हम यहाँ पर हाफ इंच एक्स्ट्रा और लगाएंगे क्योंकि ये हमारा पीछे पल्ला है। ये देखिए दोस्तों हमने हाफ इंच और बढ़ा दिया है इसको। अब इसको हम सामने पल्ला को हटा लेते हैं और यहाँ पर हमने गले की तरफ दो पॉइंट डाउन किया था, तो हम पीछे की तरफ भी डाउन कर देते हैं गले को दो पॉइंट। इसको राउंड शेप दे देंगे दोस्तों क्योंकि हमारा ये गोल गला है। अब इसका कटिंग कर लेंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों हमारा पीछे पल्ला भी कटिंग हो गया। अब दोस्तों हम आस्तीन को कटिंग करेंगे।
ये देखिए दोस्तों, हम कपड़े को डबल करके ऐसे फोल्ड कर लिए हैं पहले। अब इसको एक बार और फोल्ड करना है दोस्तों। ये देखिए डबल फोल्ड कर लिए हम लोग। अब यहाँ पर सवा इंच का एक मार्क लगाएंगे तुरपाई के लिए। यहाँ पर सवा इंच का एक मार्क, यहाँ पर भी सवा इंच का एक मार्क लगाएंगे और इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों। ये हमारा तुरपाई के लिए हो गया, आस्तीन का तुरपाई के लिए। अब हमारा आस्तीन का लंबाई है आठ इंच, तो आठ इंच में हम तीन पॉइंट और एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि हमारा इस तरफ तीन सूत, तीन पॉइंट और दबेगा और ये हम तुरपाई के लिए पहले से एक्स्ट्रा ले लिए हैं। तो हम यहाँ पर आठ इंच तीन पॉइंट पे मार्क लगाएंगे, यहाँ पर भी आठ इंच तीन पॉइंट पे, और इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों। अब हमारा आर्म होल है दोस्तों आस्तीन का आठ इंच, तो हम इसमें आठ इंच पहले एक मार्क लगा लेंगे और उसके बाद पौने दो इंच पे एक और मार्क लगाएंगे। यहाँ पर भी ऐसी आठ इंच और प्लस पौने दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन, और इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों पहले यहाँ पर भी। अब यहाँ पर दोस्तों नीचे की तरफ तीन इंच डाउन करेंगे दोस्तों। आस्तीन की लंबाई हमारा आठ इंच है तो हम तीन इंच तक डाउन कर सकते हैं क्योंकि हमारा चेस्ट अभी बयालीस इंच है तो तीन इंच हम डाउन कर सकते हैं। अब दोस्तों हमारा आठ इंच आर्म होल है तो आठ इंच का हाफ होगा फोर इंच, तो यहाँ पर एक मार्क लगाएंगे और नीचे की तरफ डाउन करते हुए इसको सीधा कर लेंगे और यहाँ से यहाँ इसको सीधा कर लेंगे और इसको थोड़ा सा राउंड शेप दे देंगे दोस्तों। अब देखिए दोस्तों आस्तीन का ड्राइंग कंप्लीट हो गया। अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं। चलिए दोस्तों कटिंग कर लेंगे। अगर आपने मेरे वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो सब्सक्राइब कर दे और लाइक के बटन को भी दबा दें और मेरा वीडियो शेयर ज़रूर करें दोस्तों। यहाँ पर एक कट लगा लेना है दोस्तों और यहाँ पर हाफ इंच डाउन करना है। ये देखिए दोस्तों हमने हाफ इंच डाउन कर दिया है। ये हमारा सामने पल्ला की तरफ फिट होगा और ये हमारा पीछे पल्ला की तरफ।